है यह यह दिया दिस प्रेस और आस्पीराज इंगलिस क्लासे आपकी जायत करेंगी तो वीडियो को अंतर देखिए यह आपकी शायत करेगी आपके लिए काफी helpful होने वाली है तो इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं use to, uses to और use to का use हम लोग कहां पर करते हैं आईए वीडियो को देखते हैं तो इस परकार का sentence अगर आपको मिलता है जैसे मैं खेला करता हूँ तुम परहा करते हो वह नाचा करता है तो इस परकार के sentence में हम लोग use to का use करते हैं चलिए कुछ example देखते हैं जैसे कहेंगे मैं खेला करता हूँ I used to play तुम परहा करते हो You used to read वह नाचा करता है He uses to dance तो इस परकार से हम लोग کوئی sentence इसके साहता से बना सकते हैं, तो जितना ज्यादा सेंटेंस आप यूजटी के साहता से बना सकते हैं, उतना ज्यादा बनाने का कोशिस कीजिए, अब जब भी फिरी समय में बैठे हुए हैं घर में ये कहीं पे भी कुछ भी, फिरी समय कहीं पे भी अगर आप बैठे हुए हैं इस परकार से कोई भी sentence आप उठा सकते हैं अगर ये trick आप अपनाते हैं कोई भी sentence को अपने आज पास से उठाते हैं और translate करके बोलने का कोशिस करते हैं तो फिर अपने आज पास के हर एक sentence को आप बोल पाएंगे और आपको कोई नहीं रोक पाएगा English सिखने से और नहीं कोई रोक पाएगा English बोलने से तो कोशिस कीजिए कोई भी sentence आपको मिलता है उसको तुरण translate करने का कोशिस कीजिए तो चलिए देखते हैं अगला use क्या होता है use to के use हम लोग कहाँ पे करेंगे past में कोई भी एक्सेन हम लोग past में करते थे but we are not doing it anymore लेकिन उसको अभी हम लोग नहीं कर रहे है पास्ट में करते थे अभी नहीं कर रहे है तो उसे sentence को हम लोग used to की सायता से बनाएंगे चलिए example देखते हैं जैसे कहेंगे कि मैं किरकेट खेला करता था I used to play cricket यानि मैं किरकेट खेला करता था पहले अभी नहीं खेलता हूं तुम कहानी पढ़ा करते थे you used to read story तुम कहानी पढ़ा करते थे लेकिन अभी नहीं पढ़ते हो तो इस परकार के sentence को हम लोग used to की सायत से बना सकते हैं तो कितना सायता से बना सकते हैं कि used to का sentence जो है हम लोग कोई भी एक आदत जो past में था उस तरह से related कोई भी sentence अगर आपको मिलता है तो तुरंत आप used to की सायता से translate कर सकते हैं बहुत ज्यादा sentence जैसे कहेंगे कि महात्मा गांधी टाला करते थे महात्मा में यह काफी ज्यादा use होता है तो यह वीडियो बिल्कुल आपके लिए बहुत ही important है तो आराम से जितने ज्यादा sentence आप बनाने का कोशिज किजिए और बहुत सारे sentence तो आपको description में भी मिल जाएंगे description में जो भी sentence आपको मिलेंगे उसको आप बनाने का कोशिज किजिए और हमें comment किजिए अगर कोई sentence नहीं भी बन बाता है किसी कारण मस तो आप comment कर सकते हैं reply तो आपको बहुत ही जल्द मिलता है तो जितना ज्यादा sentence बना सकते हैं उतना बनाने का कोशिज किजिए जहां तक मेरा विश्वास है आपको कहीं पे भी कोई भी दिक्कत नहीं होग तो ज्यादा ज्यादा sentence बनाने का कोशिज किजिए तो आज की वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं अगले वीडियो में हम लोग कुछ नया और इंट्रेस्टिंग सिखेंगे थैंक्स